हाँ जी, कैसे हैं सब लोग? सो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं GENOMIC LIBRARY के बारे में। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले साथ में अपन हेडिंग डाल लेते हैं, GENOMIC LIBRARY. देखिए, इस वर्ड को समझने का एक बहुत सिंपल तरीका है। हम लोग अगर थोड़ी देर के लिए जीनोमिक वर्ड को साइड में रख दें और लाइब्रेरी की बात करें, लाइब्रेरी अगर आप लोग कभी गए हों तो आपने लाइब्रेरी में ये देखा होगा कि बहुत सारी बुक्स रखी रहती हैं, यानी कलेक्शन ऑफ बुक्स है। Library is a collection of books. तो ऐसे ही अगर GENOMIC LIBRARY की बात करें तो GENOMIC LIBRARY collection of genes होता है। एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म में जो उसका पूरा जीनोम है, यानी उसका पूरा डीएनए है, उसमें जितने जीन्स हैं उन सब जीन्स का जो कलेक्शन बनाया जाता है उसको GENOMIC LIBRARY कहते हैं। ठीक है, तो अपन लिख सकते हैं यहाँ पे collection of all the genes in an organism. ये इसका डेफिनेशन हो गया। अब इसे परफॉर्म कैसे करना है हम लोग बहुत इजी तरीके से समझेंगे, एक टोटल ओवरव्यू रहेगा जिसमें हम डिटेल्स भी कवर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मान लो आपके पास एक ऑर्गेनिज्म था, उसका आपने क्या किया, डीएनए या पूरा का पूरा जीनोम आइसोलेट कर लिया, यानी एक्सट्रैक्ट कर लिया। तो ये रहा उसका जीनोम। ठीक है, उसके बाद आपने क्या किया, इसको ट्रीट किया, अरे ये कौन सा कलर आ रहा है, with restriction endonuclease. Clear, restriction endonuclease से आपने इसको ट्रीट किया। अगर रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से ट्रीट करोगे तो ये ऐसे फ्रैगमेंट्स बना देगा। ये लो, इसके फ्रैगमेंट्स बन गए। अब इन फ्रैगमेंट्स के बाद क्या होना चाहिए, इन फ्रैगमेंट्स के बाद आप क्या करोगे, इसे एक पर्टिकुलर जेल पे रन करोगे। अगर मैं यहाँ पे वर्ड जेल यूज कर रहा हूं तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस हो रही होगी, लेकिन कौन से टाइप की जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस हो रही है, मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूं एग्रोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो मैंने इन फ्रेगमेंट्स को इधर वेल्स में लोड कर दिया, इस तरीके से लोड कर रहा हूं, राइट। सभी में मैंने कुछ कुछ पर्टिकुलर पार्ट्स लोड कर दिए, बहुत सारा बन गया मेरा पास डीएनए। चलो आप लोग के लिए मैं एक ही पे लोड कर देता हूँ, तो ये थोड़ा हमारे लिए इजी बन जाएगा। ये लो, हमने कर दिया लोड यहाँ पे।
ठीक है, और यहाँ पे लोड कर दिया। तो इसमें ये जो फर्स्ट वाला है इसे कहते हैं लैडर। लैडर यानी जब ये रन होगा तो इसमें बहुत सारे अलग-अलग फ्रैगमेंट्स दिखेंगे। लैडर में जो अलग-अलग फ्रैगमेंट्स दिखेंगे उन हर एक का साइज हमें पता रहेगा कि ये ट्वेंटी के बी है, फोर्टी के बी है, हंड्रेड के बी है, फिफ्टी के बी है, कितना है वो हमें पता रहेगा। ठीक है, और यहाँ पे हमारा पार्शियली डाइजेस्टेड डीएनए सैंपल है। देखो पार्शियली डाइजेस्टेड डीएनए सैंपल मैं क्यों वर्ड यूज कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यूज करे हैं वो हैं लो कॉन्सेंट्रेशन में, राइट। अब लो कॉन्सेंट्रेशन और हाई कॉन्सेंट्रेशन और पार्शियल डाइजेशन और कंप्लीट डाइजेशन में अंतर क्या है वो समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। मान लो ये डीएनए था, मैंने इसको फिर से रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से ट्रीट कर दिया। कैसा कॉन्सेंट्रेशन रखा? High concentration. और मान लो इस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को कट करने की आदत थी जी जी सी सी साइट से, जैसे कि हे थ्री की होती है, एच ए ई थ्री की होती है, वैसे ही। तो अभी क्या करेगा, इसको डीएनए में जहां जहां जी जी सी सी मिलेगा, और ये कट कहां से कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल हम लोग सिर्फ एग्जाम्पल के रूप में मान रहे हैं, जी और जी के बीच में कट कर दिया मान लो इसने, ठीक है। तो क्या होगा, जहां जहां पर इसको जी जी मिलता जाएगा वहां वहां से ये कट करता जाएगा, राइट। यानी पूरा का पूरा डीएनए ही बर्बाद कर देगा। ये भी तो हो सकता है हाई कॉन्सेंट्रेशन में कि जिस जीन की स्टडी आपको करनी थी उसके अंदर ही कट मार दिया इसने, तो फिर उस जीन की स्टडी ही नहीं हो पाएगी, परेशान हो जाओगे, राइट। तो हम क्या करेंगे, हम लो कॉन्सेंट्रेशन यूज करेंगे, तो ये रैंडम कट करेगा। क्या करेगा, रैंडम क्लीवेज हो जाएगा। उसके कारण क्या होगा, डीएनए पार्शियली डाइजेस्ट होगा, यानी फ्रैगमेंट्स बनेंगे, थोड़े से लॉन्गर फ्रैगमेंट्स बनेंगे, राइट। लेकिन हमें हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट उस पर्टिकुलर फ्रैगमेंट के अंदर जरूर मिल जाएगा, इसलिए हमें लोअर कॉन्सेंट्रेशन चाहिए, ठीक है। दूसरी बात, साथ में हमें इस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से क्या मिल जाएगा, इसमें हमें स्टिकी एंड्स भी मिल जाएंगे जिसमें ओवर हैंग्स दिखते हैं, क्योंकि हमें इसको प्लाज्मिड में आगे जाके इंसर्ट करना है, राइट। पार्शियल डाइजेस्टेड डीएनए है, अब ये फ्रैगमेंट्स बन गए इसके, लो लार्जर फ्रैगमेंट ऊपर रहेगा, लोअर फ्रैगमेंट नीचे रहेगा, ऐसा ही होगा, लार्जर फ्रैगमेंट ऊपर, स्मॉलर फ्रैगमेंट नीचे, ये हमें इस तरीके से मिल जाएगा। अब आगे हमें क्या दिखेगा, हम इसमें से मान लो इस पर्टिकुलर फ्रैगमेंट को यहां से बाहर निकाल लिए, जेल एल्यूशन टेक्निक लगा के इसको बाहर निकाल लिए, इसको प्यूरिफाई कर दिए, प्यूरिफाई करने के बाद हमने क्या किया, हमने एक प्लाज्मिड लिया इस तरीके से। प्लाज्मिड क्या होता है? डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए होता है, वो लिया। अब ये जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम था इसी से इसको भी कट करा दिया। ये तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए का बेसिक्स है। कट करवाया तो क्या होगा, इस प्लाज्मिड में भी ऐसे ही कुछ स्टिकी एंड्स बन जाएंगे, ये ओवरहैंग्स वाले बन गए। और इसमें क्या किया, आपका ये जो पर्टिकुलर फ्रैगमेंट था जो अब हमारा प्योर हो गया है, वो हमें ऐसा दिख रहा है, ये भी ओवरहैंग्स रखा है, इसको इसके साथ हमने फिट कर दिया। इसको जोड़ने के लिए कौन आएगा, डीएनए लाइगेज आ जाएगा, राइट। अब डीएनए लाइगेज आ गया, उसके बाद क्या करेंगे, इस भाई साहब को हम एक बैक्टीरिया के अंदर भेज देंगे। हमने इसे एक बैक्टीरिया के अंदर भेज दिया। कैसे भेजा होगा, हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कुछ अमाउंट का मिली वोल्ट इस बैक्टीरिया के सरफेस पे, इसकी मेम्ब्रेन पे टच करवाएंगे, दो इलेक्ट्रोड्स ऐसे टच करवा देंगे। यानी हम क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रोपोरेशन, इलेक्ट्रिक करंट से बैक्टीरिया की मेम्ब्रेन के पोर का साइज बढ़ा देंगे तो प्लाज्मिड अंदर चला जाएगा, राइट। अंदर चला गया। अब ये बैक्टीरिया अगर रेप्लिकेट करता है तो सेल्फ कॉपी भी बनाएगा अपनी, साथ में प्लाज्मिड कॉपी भी बन जाएगी, वो हमें चाहिए। प्लाज्मिड कॉपी बन गई जिसमें हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है। हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ये जो ब्लू वाला पार्ट है, जीन ऑफ इंटरेस्ट GOI, ये है। क्लियर, ये हो गया। अब इस बैक्टीरिया को आपने क्या किया, कल्चर प्लेट पर रख दिया। वो रही ये कल्चर प्लेट, इस पे है, इस पे ये बैक्टीरिया इधर ऐसे ग्रो हो रहा है। अब आपको ये चेक करना था कि किस पर्टिकुलर बैक्टीरिया में आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट प्रेजेंट है। तो आपने क्या किया, आपने एक डीएनए प्रोब बना ली, वो ये रही। इसका कुछ पर्टिकुलर सीक्वेंस है, मान लो इसका सीक्वेंस है A T G C T T, ये सीक्वेंस है, ठीक है। और आपका जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसका सीक्वेंस क्या होगा, इसका अपोजिट, यानी T A C G A A, ये आपके जीन ऑफ इंटरेस्ट में एक सीक्वेंस है, आपको ये पता करना है। तो आपने क्या किया, आपने एक नाइट्रोसेलुलोज पेपर लिया और इसके ऊपर ऐसे रख दिया। ये क्या है, नाइट्रो सेलुलोज पेपर।
इससे क्या होगा, आपने इसके ऊपर बस ये वो है पेट्री डिश, इसके ऊपर रखा और इसके ऊपर नाइट्रोसेलुलोज पेपर रख दिया, तो क्या होगा, इंप्रेशन छप जाएगा। इंप्रेशन छपेगा तो उस पेपर पे सब दिखने लगेगा, राइट। उसके बाद आपने क्या किया, इस पेपर को आपने हीट किया, साथ में N O, N O, N A O H से ट्रीट कर दिया, यानी डीनेचर कर रहे हो आप पूरा। इंप्रेशन मतलब बैक्टीरियाज भी चले जाएंगे उस पर, ठीक है। ट्रीट करोगे, डिहाइड्रेट करोगे, डीनेचर करोगे तो क्या होगा, double stranded DNA single stranded DNA में कन्वर्ट हो जाएगा बैक्टीरिया में, राइट। अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, आपका जो प्रोब रहेगा, ये रहा आपका प्रोब जिसका सीक्वेंस क्या है A T G C T T, और आपका जो डीएनए का सीक्वेंस रहेगा T A C G A A, ये मैच हो जाएगा, राइट। ये मैच हो गया। और आपने क्या कर रखा था, इस पर्टिकुलर प्रोब में आपने इसको रखा था रेडियो लेबल्ड, रेडियो लेबल्ड रखी थी। तो आपने फिर बाद में ऊपर से यूवी लाइट डाली और ये ग्लो कर गया, मतलब भाई इधर पे ये प्रेजेंट है, राइट। पूरी जगह ग्लो नहीं करेगा, जहां जहां प्रोब अटैच हो जाएगी सिर्फ वहां ग्लो करेगा। तो आपको पता रहेगा कि भाई अगर ये मेरी पेट्री डिश है, इसमें यहाँ मुझे मेरा सैंपल मिल गया, यहाँ मिल गया, यहाँ मिल गया, यहाँ मिल गया, या यहाँ पे मेरा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, तो वहां से एक्सट्रैक्ट करके निकाल लो। कहाँ से, जिस पेट्री डिश से अपन ने वो लिया था इंप्रेशन, उसी में से उसको कट करके निकाल लो, साइड में दूसरे पेट्री डिश में ग्रो कर लो। ऐसे सभी जीन्स के लिए कर सकते हो। तो टोटल एक GENOMIC LIBRARY बन जाएगी। ये था पूरा एक ओवरव्यू जीनोमिक लाइब्रेरी का। जल्दी अपन डिस्कस करेंगे सीडीएनए लाइब्रेरी के बारे में भी। सो, अगर इससे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you.